नमस्कार, welcome back to my channel. तो देखिए, मैंने आपसे कहा था तो मैं आज फिर आपके लिए दूसरा केक लेकर आई हूँ, वो है कस्टर्ड केक। क्योंकि Christmas आ रहा है, सबको अपना अपना टेस्ट का केक पसंद आता है। तो आज जिनको custard cake पसंद है ये उनके लिए बना रही हूँ मैं, और बहुत ही ईजी और सिंपल मेथड से। इसके लिए आपको कोई ओवन की ज़रूरत नहीं है और ना ही एग डालने की ज़रूरत है और ना ही मैं इसमें शुगर डालूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। custard cake के लिए मैंने एक बड़ा बर्तन ले लिया है, बोल ले लिया है और उसमें लगा लिया चलनी। चलनी से हम सारे ड्राई इंग्रेडिएंट अपने छान लेंगे और उसके लिए सबसे पहले ले रहे हैं हम एक कप मैदा, और एक कप मैदा के लिए मैंने लिया है one fourth cup custard powder. Custard powder जो मैंने लिया है वो वनीला एसेंस का लिया है। आपको जो पसंद हो, स्ट्रॉबेरी या कोई भी अगर आपको पसंद है तो आप दूसरा भी ले सकते हैं। मेरे को वनीला पसंद है इसलिए मैंने वनीला लिया है, वनीला एसेंस का। और अब इन दोनों चीज़ों को हम छान लेंगे पहले, और आप इसको एक की जगह दो बार भी छान सकते हैं। और अब इसमें डाल रही हूँ मैं बेकिंग पाउडर। बेकिंग पाउडर डालेंगे हम डेढ़ छोटी चम्मच। चम्मच को आप इस तरह बराबर कर लें, एक चम्मच डाला, अब आधी चम्मच, डेढ़ चम्मच हमने इसमें बेकिंग पाउडर डाल लिया। और अब इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह आप छान लें धीरे धीरे। इस तरह आप इसको छानते जाएं जिससे अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा और इसमें कोई लम्स भी नहीं रहेंगे, कोई गांठें नहीं रहेंगी। आप चाहें तो इसको दो बार भी छान सकते हैं, दो बार छानने से और अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। ये देखिए, सारा इसी तरह छान लें। ये मैंने छान लिया है और अब मैं इसको दो बार की जगह एक ही बार मैंने छाना है और अब इसको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी चम्मच से। ये देखिए, इस तरह सारा मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद इसको हम हटाकर रख देंगे। और अब हम हमारे जो लिक्विड इंग्रेडिएंट हैं उनको मिक्स करेंगे। उसके लिए मैं ले रही हूँ मिक्सी का जार। आप बिना मिक्सी के जार भी इसको मिक्स कर सकते हैं, पर मिक्सी में करते हैं तो अच्छी तरह मिक्सिंग होती है, इसका जो पेस्ट तैयार होता है वो बहुत ही अच्छा सा होता है। तो इसलिए मैं मिक्सी ही ले रही हूँ। और मिक्सी में सबसे पहले डाल रही हूँ मैं, ये है देसी खांड। मैं वाइट शुगर अवॉइड करती हूँ, उसकी जगह इसको हेल्दी बनाने के लिए मैं देसी खांड ईजिली बाज़ार में मिल जाती है, थोड़ी सी दानेदार होती है, आपको दिख रहा होगा दाने। इसकी जगह आपके पास नहीं है तो आप बूरा भी ले सकते हैं, चीनी भी ले सकते हैं। ये ले रही हूँ मैं आधा कप, आधा कप देसी खांड डाल रही हूँ और आधा कप ही मैं डाल रही हूँ इसमें ऑयल। ऑयल आप कोई भी ले सकते हैं, जैसे ऑलिव ऑयल ले सकते हैं या जो भी ऑयल लें उसमें खुशबू ना हो ऐसा ऑयल लें। और ऑयल की जगह आप बटर भी ले सकते हैं, घी भी ले सकते हैं। मैंने ऑयल इसमें डाल दिया है। अब इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। देखिए कितना बड़ी तरह से मिक्स हो गया है मेरा इसमें। इसको मिक्सी में मिक्स करते हैं तो अच्छा सा आपका बैटर तैयार हो जाता है। और अब इसमें डाल रही हूँ मैं आधा कप दूध। इसको भी आप मिक्सी में चला लें, अच्छी तरह मिक्स कर लें। ये देखिए तीनों चीज़ मेरी मिक्स हो गई है और कितना बढ़िया सा इसका एक लिक्विड पेस्ट तैयार हो गया है। अब हम इसको किसी दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे सारे इस लिक्विड इंग्रेडिएंट को, और इसमें फिर हम मिलाएंगे अपने जो हमने ड्राई इंग्रेडिएंट तैयार किए थे उनको।
ये देखिए, मैंने एक बड़े बोल में इसको निकाल लिया है, जिससे हम इजीली इसको मिक्स कर सकें। अब धीरे धीरे हम ये सारे डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। ये जो मिक्सचर है एक साथ बिल्कुल नहीं डालें, थोड़ा थोड़ा करके डालें और मिक्स करते जाएं। फिर थोड़ा सा डालें, इस तरह सारा मिक्सचर आप इसमें डाल लें और इसको मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद हम देखेंगे अगर हमारा ये मिक्सचर गाढ़ा रहता है तो फिर हम इसमें मिल्क मिलाएंगे। दूध इसकी ज़रूरत के हिसाब से जितने, जितना इसमें नीड होगी उतना ही डालेंगे। ये देखिए, मैंने सारा इसमें डाल लिया मिक्सचर और अब इसको मिक्स कर लिया है। देखिए काफ़ी गाढ़ा है, हमको इसको थोड़ा सा पतला करना पड़ेगा जिससे कि एक फ्लो में गिरे जब हम इसको ऊपर से डालें, जैसे अपने रिबन फोल्ड होता है उस तरह से। देखिए आपको दिख रहा होगा काफ़ी गाढ़ा है ये बैटर इसका। तो हम इसमें करीब दो टेबलस्पून मिल्क ऐड करेंगे। आप जब भी इसमें मिक्स करें तो आप पहले देख लें कि इसमें कितनी ज़रूरत है, एक स्पून या दो स्पून जितनी भी ज़रूरत हो उसके अकॉर्डिंग ही इसको मिक्स करें। मैंने अभी एक टेबल स्पून डाली है, इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। देखिए अभी भी ये काफ़ी थिक लग रहा है, तो एक टेबल स्पून हमें इसमें और मिल्क डालना पड़ेगा। ये देखिए मैं एक टेबल स्पून और डाल रही हूँ, इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर लें। मिक्स आप बहुत हल्के हाथों से करें और जैसे कट एंड फोल्ड मेथड होता है उसी तरह से आप इसको मिक्स करें, बहुत तेज़ तेज़ मिक्सिंग ना करें। देखिए कितना बढ़िया फ्लो में जा रहा है ये बैटर, एकदम फर्स्ट क्लास बन गया, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इसकी। देखिए कस्टर्ड केक बहुत आसानी से घर में बन जाता है और इसका टेस्ट बिल्कुल वैसे ही आता है जैसे बाज़ार में अपना ब्रिटेनिया केक मिलता है, बिल्कुल वैसे ही। और इसे आप आसानी से कुकर में, कढ़ाई में या पैन में किसी में भी बना सकते हैं, बहुत ही आराम से बनता है। और इसको डेकोरेट करने के लिए आप इसमें टूटी फ्रूटी डाल सकते हैं, काजू के छोटे छोटे टुकड़े डाल सकते हैं, अपने टेस्ट अनुसार डाल रहे हैं। मैं इसमें डाल रही हूँ टूटी फ्रूटी, मैंने करीब एक बड़ा चम्मच भर के इसमें टूटी फ्रूटी डाल लिया है और इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जब हम इसे बेक करेंगे तो ऊपर से भी थोड़ा सा इसमें और डाल देंगे जिससे देखने में बहुत अच्छा लगे। इसको देखिए मैंने मिक्स कर लिया अच्छी तरह, मेरा बैटर बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसको बेक करेंगे। इसके लिए मैं ले रही हूँ केक टिन। अगर आपके पास केक टिन नहीं हो तो आप किसी भी स्टील के जो बर्तन आते हैं, गोल हो, टिफ़िन हो या किसी भी ऊंचे बर्तन में आप ले लें। उसकी ऊंचाई थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए जिससे जब ये केक फूले तो बाहर ना निकले। तो मैंने ये ले लिया है केक टिन और इसमें अब मैंने थोड़ा सा ऑयल डालकर इसको ग्रीस कर लिया। आप ऑयल डालकर अच्छी तरह पूरा ग्रीस कर लें चारों तरफ से। अगर बटर पेपर है तो आप इसमें इसी के साइज़ का बटर पेपर काट कर लगा सकते हैं, पर मैं बटर पेपर नहीं लगा रही हूँ। मैंने इसको ग्रीस किया और ग्रीस करने के बाद मैदा को डस्ट कर लिया है। आप मैदा लें, मैदा डाल के इसमें डस्ट करके चारों तरफ इस तरह घुमा घुमा कर इसको लगा लें तो ये मैदा जो है चारों तरफ चिपक जाएगी ऑयल पर और जो एक्स्ट्रा मैदा हो उसको हटा लेना। इस तरह अगर आप लगाएंगे तो आपका केक बहुत इजीली निकल जाएगा। देखिए हो गया अच्छी तरह ये पूरा का पूरा डस्ट, इसमें मैदा लग गई चारों तरफ। अब हम इसको एक्स्ट्रा मैदा को निकाल लेते हैं और अब इसमें हम हमारा बैटर डाल लेंगे पूरा।
देखिए, आधे से भी कम भरा हुआ है मेरा बैटर, क्योंकि ये फूलेगा तो ऊपर तक आता है तो बाहर ना निकले इसलिए। और इसको अब थोड़ा सा थप थपा लें, जिससे कि अच्छी तरह इक्वल फैल जाए। और अब इस पर मैं ऊपर से थोड़ी सी टूटी फ्रूटी और डाल रही हूँ, जिससे देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। ये देखिए, इस तरफ़ से चारों तरफ़ फैला लें। अब हम अपने केक को बेक करेंगे। मैं कर रही हूँ इसको एक पैन में। एक मैंने पैन ले लिया है और पैन को मैंने पहले से ही गैस पर रख दिया था, करीब 10 मिनट पहले इसको प्री हीट होने के लिए। और मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसको रखा था और ये प्री हीट हो चुका है। और अब हम इसके अंदर एक स्टैंड रख के, मैंने एक स्टैंड रख लिया है। आप कोई भी स्टैंड रख लें या कुकर की जो चलनी आती है वो भी रख सकते हैं। आप इसको कुकर में भी बना सकते हैं या कढ़ाई में भी बना सकते हैं। ये प्री हीट हो चुका है। अब हम इसको धीरे से हटाएँगे ढक्कन को और इसमें अपना जो केक का बर्तन है उसको धीरे से रख देंगे। इसको रखने के बाद आप इस ढक्कन को अच्छी तरह ढक दें। इसमें चारों तरफ़ से इसकी हीट नहीं निकलनी चाहिए। इस तरह का आप ध्यान रखें कि ये ढक्कन बिल्कुल इसको अच्छी तरह ढक ले। और इस ढक्कन के ऊपर देखिए एक छेद होता है कांच के इसमें, इसको हम ढक देंगे। किसी सीख से या टूथपिक से इसको ढक दें जिससे इसमें से अंदर से हीट बाहर ना आए। अब मैंने गैस का जो फ्लेम है बिल्कुल धीमा कर दिया है, मतलब धीमे से थोड़ा सा ज़्यादा, मीडियम और स्लो के बिल्कुल बीच में रखा हुआ है। आप तेज़ बिल्कुल नहीं रखें, स्लो से थोड़ा सा ही ज़्यादा रखें और इसको करीब हम 35 मिनट के लिए रखेंगे। 35 से 40 मिनट भी हो सकता है और 35 से 30 मिनट भी हो सकता है। तो आप 30 मिनट से पहले इसको खोलें नहीं और फिर इसको चेक करें। देखिए मैंने 35 मिनट पर खोला था, लेकिन तब ये थोड़ा कच्चा था। अब ये करीब 40 मिनट हो गए हैं और अब हम इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए टूथपिक बिल्कुल साफ़ है अंदर डालने पर, मतलब हमारा केक बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसके चारों तरफ आप देख रहे होंगे जगह छूटी हुई है, मतलब केक तैयार है। गैस बंद कर दीजिए और इसको बाहर निकाल लें और इसको ठंडा होने दें। कम से कम आधा घंटे के लिए केक को ठंडा होने दें। ये देखिए केक मेरा ठंडा हो चुका है बिल्कुल। अब हम इसको निकालेंगे। निकालने के लिए आप इसको चारों तरफ थोड़ा सा चक्कू से हिला कर देख लें। ये इजीली निकल रहा है, दिख रहा होगा आपको, बहुत आराम से इसने जगह छोड़ दी है। अब ऊपर इसके एक प्लेट या ट्रे रख लें और इसको धीरे से घुमा लें कुछ इस तरह, और हल्के हाथ से इसको थपथपा दें। ये इजीली बाहर निकल जाएगा। ये देखिए क्या फर्स्ट क्लास हमारा कितना खूबसूरत कलर आया इसका। सिक्कर तैयार हो गया। अब धीरे से आप इसको पलट लें। आपको दिख रहा होगा कितना सॉफ्ट है ये, बहुत ही सुंदर केक बनकर तैयार हुआ है। आपको इसकी सॉफ्टनेस दिख रही होगी। आप भी इस केक को ज़रूर से ट्राई करके देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा बनता है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी रेसिपी को लाइक शेयर ज़रूर से करें और हाँ, ये कमेंट करके ज़रूर से बताएँ कि आपको कौन सा केक अच्छा लगता है। मैं कोशिश करूँगी कि वही केक आपको बनाकर ज़रूर से बताऊँ। तो चलिए मिलते हैं अगली इसी तरह की अच्छी रेसिपी के साथ। Thank you.